हेलो दोस्तों, हिंदी की बिंदी चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम बात करने वाले हैं यूपीएचएससी में सम्मिलित जितने भी गद्य विधाएं हैं उनके ऊपर एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शंस की। तो चलिए आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लेते हैं अपनी खबर पांडे बेचन शर्मा उग्र जी के द्वारा लिखी गई है। ये एक आत्मकथा है। इसका प्रकाशन वर्ष सन 1960 ईस्वी है। तो यहाँ मैंने जितने भी महत्वपूर्ण बातें हैं उन्हीं को लिया है, संपूर्ण सिलेबस को जो है नहीं लिया है, संपूर्ण गद्य विधा को नहीं लिया है, जो जो इसकी महत्वपूर्ण बातें हैं उन्हीं को लिया है। लेखक ने इसे यानी कि उग्र जी ने इसे 60 वर्ष की आयु के पश्चात जो है इसको लिखना शुरू किया था। इसमें उन्होंने जी, अपने जीवन के प्रारंभिक 21 वर्षों को आधार बनाकर लिखा है। इसमें उन्होंने संपूर्ण जीवन नहीं लिया है। इसमें कुल अध्यायों की संख्या 17 है। तो यहाँ आप अध्यायों की संख्या देख लें। इसमें 13 जो है वो महत्वपूर्ण अध्याय हैं, 9 अध्याय जो है प्रमुख व्यक्तियों से संबंधित है, अध्याय 3 जो है वो अपनी खबर शीर्षक है, अध्याय चुनार एवं बनारस और कलकत्ता जो है वो स्थान से संबंधित है। शिव पूजन सहाय ने उग्र जी को आत्मकथा लिखने को कहा था, तो उनको ये प्रेरणा जो है वो शिव पूजन सहाय जी ने दी थी। अब अपनी खबर में जो अध्यायों की सूची है यानी 17 जो अध्याय हैं वो इस प्रकार हैं। पहला है दिग्दर्शन, फिर प्रवेश, अपनी खबर, धरती और धान, चुनार, नागा भगवत दास, राम मनोहर दास, भानु प्रताप तिवारी, बच्चा महाराज, पंडित जगन्नाथ पांडे, लाला भगवान दीन, बा, पंडित बाबू राव विष्णु परारकर, बाबू शिव प्रसाद गुप्त, पंडित कमलापति त्रिपाठी, बनारस और कलकत्ता, जीवन संक्षेप, असंबल गान। तो ये थे उसके 17 अध्यायों की सूची। अगला जो गद्य विधा है वो है आवारा मसीहा, जिसके लेखक हैं विष्णु प्रभाकर जी। तो परीक्षा में ये अधिकतर पूछा गया है, इसके लेखक कौन है और ये किसके जीवन पर आधारित है। तो ये जो है जीवनी है और बंगाल के जो प्रसिद्ध उपन्यासकार है शरत चंद्र चट्टोपाध्याय जी, उनके जीवन पर आधारित है। इसका प्रकाशन वर्ष मार्च 1974 ईस्वी है। यह 3 पर्वों में विभाजित है। इसमें लगभग 430 पृष्ठ है। तो 3 पर्व या 3 जो अध्याय हैं वो है, पहला है दिशहारा जो 18 उपशीर्षकों में विभाजित है। दूसरा है दिशा की खोज, वो भी 18 उपशीर्षकों में विभाजित है। अगला है दिशांत, 30 उपशीर्षकों में विभाजित है। तो इनको ज़रूर याद रखिए।
अब दिशहारा में क्या है? रंगून जाने से पूर्व का वर्णन है, यानी कि बचपन से लेके यौवन तक का वर्णन उन्होंने किया है। दिशा की खोज, रंगून के जीवन का वर्णन है। नौकरी की खोज जो है इसमें दिखाई गई है। दिशांत रंगून से स्वदेश यानी कि भारत लौटने का इसमें वर्णन किया गया है। इसके प्रमुख पात्र कौन कौन है? तो सबसे पहले स्त्री पात्रों की बात करते हैं। भुवन मोहिनी शरद चंद्र की माँ है। शांति शरत की पहली पत्नी है। हिरण्यमयी दूसरी पत्नी जिसका अन्य नाम जो है मोक्षदा भी है। धीरू उनके बचपन की साथी है। नीरदा यौवनावस्था की प्रेयसी है। तो ये दोनों जो है इनके जो अन्य उपन्यास, जो देवदास उपन्यास है, उसकी जो पारो का चित्र चरित्र है वो उनके इन दोनों आ, से मिलता है। अब इसके पुरुष पात्र कौन से हैं? मोतीलाल जो कि इनके पिता है, यायावर प्रवृत्ति के हैं और स्वप्नदर्शी मनुष्य है। सुरेंद्रनाथ इनके मामा हैं, राजू उर्फ इंद्रनाथ इनके मित्र हैं। तो ये थे इनके महत्वपूर्ण पात्र। तो आज का वीडियो हम यही समाप्त करते हैं। बाकी के जो गद्य विधाएं हैं उनको अपने दूसरे पार्ट में ले लेंगे। तो आप सभी को ये कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। तो दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।